दोस्तों Photoshop में जो सर्किल राउंड शेप होता है, यानी उस सर्किल के अंदर आप अपना किसी भी फोटो को कैसे लगा सकते हैं। तो दोस्तों एग्जांपल में आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये हमारा एक बड़ा साइज का फोटो है, ठीक है, यानी कि नॉर्मल फोटो जो आ, सभी लोगों का होता है। और उसके बाद इसको एक शेप में हमने आ, लगाया हुआ है, जैसे कि यहाँ पर राउंड शेप है, इस शेप के अंदर हमने फोटो को ऐड किया। और फोटो को ऐड करने के बाद दोस्तों इसमें देख सकते हो कि यहाँ पर चारों साइड से हमने एक स्ट्रोक भी लगाया है और इसके सेंटर में यहाँ पर एक व्हाइट कलर का बॉर्डर भी दिया है। दोस्तों कुछ इस टाइप का सर्किल के अंदर फोटो डालने का अलग अलग रिक्वायरमेंट होता है, जैसे कोई लोगो बनाना, डीपी बनाना, बहुत तरीका का प्रोफाइल पिक्चर बनाना, इन सभी जगहों पे इन सर्किल शेप वाला फोटो का बहुत ही ज़्यादा यूज करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों अगर आप Photoshop में कुछ इस टाइप का फोटो को सर्किल शेप में लगाना चाहते हो तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और ritesh bnk यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए वीडियोस में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना Photoshop को ओपन कर लेना है। Photoshop को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको विंडो में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है। साइड में आपको यहाँ पे लेयर पैनल ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना फोटो को ओपन करना है। फोटो को ओपन करने के लिए दोस्तों फाइल में क्लिक करना है और यहाँ पर ओपन का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो फोटो है उस फोटो को सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है। यहाँ पर हमारा ये जो फोटो है इस फोटो को मैं ओपन कर लेता हूँ। इसको यहाँ से सेलेक्ट किया और ओपन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पर फोटो हमारा इस Photoshop में ओपन हो जाएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ये फ़ोटो तो हमारा Photoshop में ओपन हो गया है, लेकिन अभी हम इस फ़ोटो को सर्किल में कैसे लगा सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फाइल में क्लिक करना है और न्यू पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर ये जो प्रीसेट साइज मिल रहा है दोस्तों इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर कस्टम का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको विड्थ और हाइट दिख रहा होगा, यहाँ पर आपको एम एम पे क्लिक करना है। यहाँ पे ये आपका इंच हो गया, यहाँ पर ये मेजरमेंट का ऑप्शन हो गया, इसमें जैसे कि मैं इंच में लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैंने इंच कर दिया विड्थ को और हाइट को भी क्लिक करके यहाँ पर मैं इंच में इसको सेलेक्ट कर लिया। अब जैसे कि मुझे 10 बाय 10 इंच का सर्किल लेना है तो 10 लिख दिया विड्थ में और हाइट में भी आपको यहाँ पे 10 लिख देना है। रेजुलेशन 300 है तो 300 ही रहने दीजिए और यहाँ पे मोड आरजीबी रहने दीजिए और रेजुलेशन 300 है और उसके बाद यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि आपका जो है यहाँ पर एक पेज आ चुका है। अब इस पेज के अंदर आपको अपना सर्किल बनाना है, ठीक है। सर्किल शेप बनाने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे शेप टूल में क्लिक करना है, इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ से आपको ऑप्शन मिलेगा इलिप्स टूल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इलिप्स टूल सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ऊपर में आपको कलर दिखेगा ब्लैक, ब्लैक कलर ही रहने देना है। और उसके बाद क्या करना है, शिफ्ट को प्रेस करके रखना है अपने कीबोर्ड में और इस प्रकार से आपको ड्रैग करना है। ड्रैग करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो कि आपका एक सर्किल शेप बन चुका है, ठीक है।
कंट्रोल टी कीजिए और इसको यहाँ पर इसको सेंटर कर लीजिए या थोड़ा सा अल्ट और शिफ्ट को प्रेस करने के बाद थोड़ा सा इसको धीरे धीरे बढ़ाइए तो चारों साइड से ये बड़ा होगा, एकदम सर्किल शेप में ये रहेगा, ठीक है। और कंट्रोल ए कीजिए और उसके बाद यहाँ से मूव टूल सेलेक्ट कर दीजिए अपने टूल्स बार में और यहाँ पर आपको ये जो अलाइनमेंट है इसको यहाँ पर आपको आ, सेंटर पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर भी आपको सेंटर में क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि ये जो शेप है आपका ये एकदम इस सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब आपको क्या करना है, इसी का एक और कॉपी बनाना है। तो लेयर पैनल में आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको शेप वन दिख रहा है, इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए और डुप्लीकेट लेयर के ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ से ओके के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, जिससे कि यहाँ पर आपका ये शेप बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये कॉपी हो चुका है। ये जो नीचे वाला शेप है इसका कलर थोड़ा सा आपको चेंज करना है, चेंज करके इसको कलर में जो है आ, कोई दूसरा कलर दे देता हूँ, ठीक है। और ऊपर वाला जो शेप है इसको सेलेक्ट कर लीजिए और कंट्रोल टी दबाइए अपने कीबोर्ड में और शिफ्ट और अल्ट को एक साथ प्रेस कीजिए और थोड़ा सा इसको छोटा कर लीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि ये चारों साइड से ये छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो ब्लैक वाला शेप है ये हमारा ऊपर है और यहाँ पे पिंक कलर का जो शेप है ये हमारा नीचे है। तो मुझे क्या करना है, ऊपर वाले शेप में ही मुझे किसी भी फोटो को फिल करना है। एग्जाम्पल में मैंने जो यहाँ पर ये फोटो रखा है, अब मैं क्या करूँगा, इस फोटो को कॉपी करूँगा। तो इसको, इस फोटो को पहले इस फोटो के ऊपर क्लिक कर देंगे, कंट्रोल ए और कंट्रोल सी प्रेस करेंगे और यहाँ पर आकर के इस शेप के ऊपर आपको कंट्रोल भी करना है, जिससे कि आप देख सकते हो कि ये फोटो आ चुका है। और कंट्रोल टी करेंगे और अल्ट और शिफ्ट को प्रेस करके रखेंगे और इस प्रकार से इसे बड़ा कर देंगे शेप के अनुसार, ठीक है। और डबल क्लिक कर देंगे अभी फिलहाल इतना। और ये देख सकते हो कि ये शेप के बाहर है, तो शेप के अंदर हम कैसे ले जा सकते हैं दोस्तों। अब आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड में अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करना है। जैसे ही अल्ट कंट्रोल जी प्रेस करेंगे देख सकते हो कि ये जो फोटो है ये फोटो आपका इसी शेप के अंदर आ चुका है। अब कंट्रोल टी प्रेस कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे फोटो आपका सिलेक्शन बन चुका है। अब अल्ट और शिफ्ट को प्रेस करके रखिए और कुछ इस प्रकार से इसे बड़ा कर लीजिए, ठीक है, शेप के अनुसार। देखिए यहाँ पे बड़ा हो चुका है, ठीक है। और उसके बाद क्या करेंगे, इसके ऊपर डबल क्लिक कर देना है। तो देखिए अब आपका क्या हो चुका है कि ये जो फोटो है बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पे इस शेप के अंदर आ चुका है। अब पीछे वाला जो यहाँ पर शेप है दोस्तों, यहाँ पर लेयर पैनल में देखिए पीछे वाला जो शेप है इसका कलर पे डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पर कोई भी कलर आप चेंज कर सकते हो, ब्लू हो गया, ग्रीन हो गया या कोई भी कलर हो गया, वो यहाँ पर आप इस प्रकार से चेंज आउट कर सकते हो। तो फिलहाल अभी मैंने इसी को पिंक कलर ही रहने देता हूँ और ये जो ब्लैक कलर वाला शेप है इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए और लेयर में क्लिक कीजिए, लेयर स्टाइल और स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ से कलर में क्लिक करके व्हाइट कलर सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। और इसको क्या करेंगे, आउट साइड से इन साइड कर दीजिए और धीरे धीरे इसको बढ़ाइए। देखिए यहाँ पे स्ट्रोक आपका लग चुका है व्हाइट कलर का, ठीक है। तो अब देखिए कि यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन तरीका से ये जो फोटो है सर्किल शेप में हमारा ऐड हो चुका है। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। दोस्तों अब मैं आपको लास्ट ऑप्शन बता देता हूँ कि इसको सेव कैसे करना है। दोस्तों अगर आप इसको पीएनजी बनाना चाहते हो तो यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड वाला जो लेयर आपको दिख रहा है इसको आप सिंपली हाइड कर दीजिए। देखिए अब यहाँ पर ये पीएनजी बन चुका है।
आप चाहो तो इसको आप पीएनजी में सेव कर सकते हो। पीएनजी में सेव करने के लिए दोस्तों अभी आपको फाइल में क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर सेव एज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जहाँ पर भी आप इसको सेव करना चाहते हो, यहाँ से डेस्कटॉप, कंप्यूटर कहीं पर भी सेव करना चाहते हो उस लोकेशन को सेट कर लीजिए पहले। उसके बाद यहाँ पे फाइल का नाम देना है, यहाँ पे सर्किल शेप, ठीक है, सेव हो गया। और उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, आ, यहाँ पे फॉर्मेट में आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको पीएनजी, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ पर आपका सेव हो जाएगा। और चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये फोटो कहाँ पर सेव हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो फोटो है दोस्तों, ये फोटो हमारा यहाँ पे सेव में आ चुका है। इसके ऊपर राइट क्लिक करके और इसका प्रीव्यू मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए चारों साइड से यहाँ पे पीएनजी हो चुका है और बीच में सिर्फ ये सर्किल और फोटो है। तो दोस्तों आई होप कि आप ये सीख चुके होंगे कि फोटो को सर्किल शेप में कैसे लगाया जाता है। दोस्तों अगर आपके मन में कोई भी कंफ्यूजन या सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो अगर आप कुछ इसी टाइप का टिप्स एंड ट्रिक्स को अपने फोटोशॉप में सीखना चाहते हैं तो दोस्तों मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।